सोने के गहने हो तो 22 कैरेट बेस्ट है गोल्ड कॉइन हो तो 24 कैरेट बेस्ट है लेकिन हीरा हीरा कौन सा बेस्ट होता है क्या आप जानते हैं आजकल मार्केट में आपको 20 हजार में भी हीरे की अंगोठी मिल सकती है लेकिन क्या वो डाइमेंड असली है या फिर मूल्यवान काज का टुकुडा है नमस्कार आपके साथ मैं हूँ भावना सांखला और आप देख रहे हैं न्यूज 18 हिंडी ओरिजिनल्स त्योहारी सीजन में सोना चांदी और हीरे के जेवराद खरीदना सबकी पहली पसंद होता है चाहे छोटी सी अंगूठी क्यों ना ले दिवाली के त्योहार पर गहने जरूर खरीदते हैं हमारे पिछले वीडियो में हमने आप पोस सोने से जुडी सभी जानकारी दी थी सोने की शुधता से लेकर असली और नकली सोने में फर्क कैसे करे ये भी बताया था जिससे आपको दिवाली के शॉपिंग में आसानी हो आज इस वीडियो में हम आपको डाइमंड यानी की हीरे से जुडी जानकारी बताएंगे हीरे की शुधता कैसे मापते हैं, कौन सा हीरा बेस्ट होता है सबसे नीचले स्थर से उपरी स्थर का हीरा सब ही बताएंगे आप में से बेहत कम लोग ही जानते होंगे कि हीरे की भी अलग-अलग क्वालिटी होती है अगर आप पंजाबी गानों के शौकीन है तो आपने किसी न किसी गाने में VVS डायमंड के बारे में जरूर सुना होगा ये कोई ब्रांड या फिर किसी डाइमंड कंपनी का नाम नहीं है बलकि डाइमंड की क्लारिटी दिखाने वाला एक ग्रेड है जैसे सोने को कैरेट में मापा जाता है वैसे ही हीरे की भी क्लारिटी होती है जिसे ग्रेड में मापते हैं हीरे की कुल 6 ग्रेड या श्रेणी होती हैं चलि आपको एक एक करके बताते हैं सबसे उपर से सबसे नीचले स्तर का हीरा कौन सा होता है हीरे का सबसे नीचला ग्रेड होता है आई I का मतलब यहाँ है included ये I1, I2 और I3 भी होते हैं इसमें अशुद्धता को माइक्रोस्कोप दस गुना मेंगनिफाई करके आराम से देखा जा सकता है इससे हीरे की पारदर्शिता और उसकी गुनवत्ता घटती है SI, Slightly Inclusion, यानि हलकी मिलावट ये थोड़ा उपरी सतर का हीरा होता है इसके अंदर भी SI1 और SI2 ग्रेड होते हैं इसमें भी दस गुना मेंगनिफिकेशन के साथ अशुद्धता को देखा जा सकता है हालकि इसमें अशुद्धता देखना थोड़ा मुश्किल होता है इसके उपर जाये तो आता है VS1 और VS2 यानि Very Slightly Included इसमें थोड़ी सी मेहनत करके दस गुना मेंगनिफिकेशन के साथ अशुद्धता देखी जा सकती है लेकिन इसे बहुत ही माइनर माला जाता है एक पार की ही शायद इसकी अशुद्धी को पकड़ पाएगा VVS1 और VVS2 यानि Very Very Slightly Included आमतोर पर ये हीरा सबसे ज्यादा बिकता है गानों में भी इसी का जिक्र होता है ये लगभख अशुद्धी रहित होता है इसमें मिलावट इतनी बारिकी से होती है कि किसी पार्खी के लिए भी दस गुना मेंगनिफिकेशन के साथ उसे पकड़ पाना आसान नहीं होता है अब आपको बताते हैं हीरे की वो ग्रेड जो दूसरी सबसे उच्च ग्रेड है ये है आई एफ यानि इंटरनली फ्लॉलेस इसमें दस गुना मेंगनिफिकेशन में कोई मिलावट नहीं दिखाई देती है ये दूसरा सबसे उच्च ग्रेड का हीरा होता है अब आखरी और हीरे की सबसे उच्च ग्रेड बताते हैं ये है एफ एल ग्रेड इसका मतलब है फ्लॉलेस इस ग्रेड के हीरो में आशुधिता को नहीं देखा जा सकता है इसमें मिलावर या किसी भी तरह का निशान नहीं दिखता है ये हीरा सबसे बैस होता है इसलिए इसे फ्लॉलेस कहा जाता है तो यह थी in-klo dead से लेकर flawless तक की हीरे की स्टभी grade वैसे तो हीरे सभी अच्छे होते हैं लेकिन जब हीरा खरीद में जाये तो इन grade के मताबिक अपने पसंद की हीरे की पहचांद अच्छे से कर सकते हैं क्या आपका हीरा बेस्ट है या नहीं ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएं और ऐसी ही दिल्चस्क वीडियोस के लिए जुड़े रही है न्यूज 18 हिंदी ओरिजिनल्स के साथ